नमस्कार, साथ आपके मैं हूँ निकिता सिंह। DeshTV के प्राइम टाइम बुलेटिन प्रतिदिन में आप सभी का स्वागत है। खबरों की शुरुआत करते हैं बुलेटिन के इस वक्त की हेडलाइंस के साथ। मंत्री अग्रवाल ने की आबकारी विभाग के कामकाज की समीक्षा, शराब दुकान में गड़बड़ी के जांच का दिया निर्देश। मीजल्स रूबेला को खत्म करने के लिए अगस्त से चलेगा कैंप, बीमारी को जड़ से खत्म करने का बना है लक्ष्य। मध्यान्ह भोजन रसोईया संघ ने राजधानी में दिया धरना, कलेक्टर दर पर वेतनमान देने की कर रहे हैं मांग। और अब मानसून पकड़ रहा है रफ्तार, दो दिन में रायपुर में चार सेंटीमीटर बारिश। और अब समाचार विस्तार से। वाणिज्यिक कर एवं उद्योग मंत्री अमर अग्रवाल ने मंगलवार को अधिकारियों की बैठक लेकर आबकारी विभाग के कामकाज की समीक्षा की। मंत्री अग्रवाल ने शराब दुकानों में कार्यरत सेल्समैनों के वेतन भुगतान में सामान्यतः विलंब होने पर नाराजगी जाहिर की और कहा कि हर महीने सात तारीख तक अनिवार्य रूप से वेतन भुगतान हो जाना चाहिए। जिन प्लेसमेंट एजेंसियों के जरिए इनकी सेवाएं ली जा रही हैं, उन्हें इस तिथि तक वेतन भुगतान हो जाने संबंधी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। मंत्री अग्रवाल ने विस्तृत समीक्षा करते हुए सभी शराब दुकानों का अभिलेख संधारित करने और हिसाब किताब दुरुस्त रखने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि प्रत्येक शराब दुकान में दो दो पंजी रखी जाए, इनमें हर दिन की बिक्री का उल्लेख किया जाना चाहिए। इसका मिलान और ऑडिट विभाग द्वारा नियुक्त किए गए चार्टर्ड अकाउंटेंट द्वारा किया जाना चाहिए। राजधानी रायपुर के पुरानी बस्ती स्थित एक शराब दुकान में राशि की गड़बड़ी को गंभीरता से लेते हुए इसकी जांच करने के निर्देश पुलिस अधीक्षक को दिए गए। जैसे जैसे चुनाव का समय नजदीक आता जा रहा है, वैसे वैसे ही चुनाव की तैयारियों में भी तेजी आ रही है। इसी सिलसिले में मंगलवार को राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि अधिकारियों की मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय में महत्वपूर्ण बैठक हुई। वहां इस दौरान मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि सदस्यों की शंकाओं का समाधान करते हुए उसका निराकरण भी किया। छत्तीसगढ़ राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय में मंगलवार को राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि पदाधिकारियों के साथ महत्वपूर्ण बैठक हुई। बैठक में भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार निर्वाचक नामावली के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 2018 के अंतर्गत किए जा रहे कार्यों की विस्तार पूर्वक जानकारी दी गई। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सुब्रत साहू ने निर्वाचक नामावली के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम दो के अंतर्गत निष्पादित किए जाने वाले कार्यों की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि 31 जुलाई 2018 को मंगलवार को पुनरीक्षण गतिविधि के अंतर्गत एकीकृत मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन किया जाएगा। आयोग के निर्देशानुसार 31 जुलाई मंगलवार से 21 अगस्त 2018 मंगलवार तक एकीकृत मतदाता सूची के प्रारूप के संदर्भ में दावा आपत्तियाँ आमंत्रित की जाएँगी। वहीं प्राप्त दावा और आपत्तियों को निराकरण 20 सितंबर 2018 गुरुवार के पूर्व तक कर लिया जाएगा। दावा आपत्तियों के निराकरण के पश्चात 26 सितंबर 2018 बुधवार तक निर्वाचक नामावली के द्वितीय विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण 2018 के डेटाबेस को अद्यतन करते हुए पूरक मतदाता सूची का प्रकाशन किया जाएगा। इसके बाद 27 सितंबर 2018 गुरुवार तक मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन किया जाएगा। बैठक में राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि सदस्यों के द्वारा सवाल भी पूछे गए। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने उनकी शंकाओं का समाधान करते हुए उसका निराकरण भी किया। Bureau report, Desh TV. Measles rubella अभियान छत्तीसगढ़ प्रदेश में अगस्त माह से चलाया जाएगा। 9 माह से 15 वर्ष तक के बच्चों को इसका टीकाकरण किया जाएगा। इसके लिए शासकीय स्कूलों, आंगनबाड़ी केंद्रों, निजी स्कूलों में व्यापक प्रचार प्रसार करने के लिए ग्रामीण स्तर तक प्रशिक्षण का आयोजन किया जा रहा है। चिकित्सकों को भी इसका प्रशिक्षण दिया जा चुका है। मीजल्स रूबेला नामक बीमारी को खत्म करने के लिए अगस्त से कैंप चलाया जाएगा। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा लगातार कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है। भारत में 2020 तक मीजल्स रूबेला बीमारी को जड़ से खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें स्वास्थ्य विभाग के साथ साथ शिक्षा विभाग, महिला एवं बाल विकास विभाग, पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग की सहभागिता रहेगी। इसके साथ ही WHO, UNICEF एवं UNDP द्वारा तकनीकी सहयोग किया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग द्वारा सरकारी और निजी स्कूलों में बच्चों के माता-पिता, धार्मिक संस्थान, सामाजिक व्यक्ति, निजी डॉक्टर आदि का सहयोग लेकर वर्तमान में चलाए जाने वाले खसरा रुबेला के टीके का व्यापक प्रचार प्रसार जमीनी स्तर पर शुरू कर दिया है। गौरतलब है कि खसरा एक जानलेवा बीमारी है। बाल मृत्यु का एक कारण यह बीमारी है। खसरा से भारत में प्रतिवर्ष करीब उनचास हजार दो सौ बच्चों की मृत्यु इस बीमारी के कारण हो रही है। यह एक संक्रामक रोग है। एक संक्रमित व्यक्ति के द्वारा खांसने और छींकने से फैलता है। स्त्री को गर्भावस्था के आरंभ में रूबेला का संक्रमण होता है तो जन्मजात रूबेला सिंड्रोम विकसित हो सकता है, जो भ्रूण और नवजात शिशुओं के लिए गंभीर व घातक साबित हो सकता है। 9 माह से 15 वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों को मीजल्स रूबेला का टीकाकरण किया जाना है। अभियान में उन बच्चों को भी टीका लगाया जाएगा जिन्हें पहले से खसरा रूबेला का टीके लगाए गए हों या कभी उन्हें खसरा रूबेला संक्रमण या रोग भी हुआ हो। भारत के करीब 17 राज्यों में करीब 8 करोड़ बच्चों का टीकाकृत किया जा चुका है। अगस्त माह में चलने वाले अभियान में तिरासी लाख बच्चों को पूरा ही बनाया जाएगा। छत्तीसगढ़ अठारहवां राज्य है जहां पर यह टीकाकरण भारत सरकार के माध्यम से चलाया जाएगा। मीजल्स रूबेला का इसकी भ्रांतियों को मिटाने के लिए स्कूल कॉलेज के बच्चे, उनके परिवारजन, शिक्षक, इन सभी को संवेदीकरण कर रहे हैं। साथ ही पत्रकारों को भी इस अभियान के बारे में व्यापक जानकारी दी जा रही है और उनसे सहयोग देने की भी अपील कर रहे हैं।
मीजल्स रूबेला अभियान छत्तीसगढ़ प्रदेश में अगस्त माह से चलाया जाएगा। नौ माह से पंद्रह वर्ष तक की उम्र के बच्चों को मीजल्स के टीकाकरण किए जाएंगे। इसके लिए शासकीय स्कूलों, आंगनबाड़ी केंद्रों, निजी स्कूलों में व्यापक प्रचार प्रसार करने के लिए ग्राम स्तर तक प्रशिक्षण का आयोजन किया जा रहा है। चिकित्सकों को भी इसका प्रशिक्षण दिया जा चुका है। अगस्त माह में इस चलने वाले इस अभियान में तिरासी लाख बच्चों को हितग्राही बनाया जाएगा। छत्तीसगढ़ अठारहवां राज्य है जहां पर ये टीकाकरण भारत सरकार के माध्यम से चलाया जाएगा। इसकी भ्रांतियों को मिटाने के लिए स्कूल, कॉलेज के जो बच्चे हैं, उनके पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, उनको सेंसिटाइजेशन कर रहे हैं। साथ ही साथ पत्रकारों को भी इस अभियान के बारे में व्यापक जानकारी और उनसे सहयोग लेने की भी अपील कर रहे हैं।
लिहाजा अभियान को सफल बनाने के लिए सोशल मीडिया का भी उपयोग किया जाएगा। इसके लिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता ग्राम स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर और जिला स्तर पर उसका राज्य स्तरीय मास्टर प्रशिक्षण भी बनाया जा चुका है और कई जिलों में ट्रेनिंग संपादित भी किए जा चुके हैं। देश टीवी के लिए कैमरामैन ऋषि नेताम के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट। छत्तीसगढ़ राज्य बीज विकास निगम द्वारा किसानों को प्रमाणित बीज दिया जा रहा है, जिससे प्रदेश में किसानों को काफी लाभ भी मिलने लगा है। हालांकि किसान पुराने किस्म के बीज उपयोग में ला रहे हैं, जिसे जागरूकता के जरिए नए किस्मों में परिवर्तन करने का प्रयास बीज विकास निगम अगले सत्र से करने की कोशिश कर रहा है।
छत्तीसगढ़ कृषि प्रधान प्रदेश है और भारत में धान के कटोरे के नाम से जाना जाता है। धान की उपज के लिए छत्तीसगढ़ के जो मांग है वह अभी भी बनी हुई है। हमारे किसान धान की उपज के लिए ललायित रहते हैं। बीज निगम के माध्यम से बीज उत्पादक कृषि के रूप में उनको रजिस्टर्ड करते हैं, उन्हें फाउंडेशन सीट उपलब्ध कराते हैं, फिर उपज को निगम के पास वापस करते हैं। किसान द्वारा दिए गए बीज को बीज निगम रेडिएशन कर ग्रेटिंग करते हैं, उसके बाद फिर से पैकिंग करते हैं और उस पर सर्टिफिकेट लगाया जाता है ताकि गुणवत्ता का निर्धारण हो पाए। इस प्रकार वह प्रमाणित बीज के रूप में बिकता है। गर्मी के मौसम लगते ही कृषि विभाग के सर्वे अनुसार सोसाइटियों से भंडारण की स्थिति बताई जाती है, जिसकी प्रक्रिया बीज निगम द्वारा शुरू कर दिया जाता है।
बीज विकास निगम के अध्यक्ष के अनुसार प्रमाणित बीजों के मांग में स्वर्णा और महामाया धान की मांग आज भी सबसे ज्यादा है। श्याम बैस की माने तो 10 साल से पुरानी वैरायटी के स्थान पर आज के समय में जो अच्छी नई वैरायटी मिल रही है उनको उत्पादित करना चाहिए। देश टीवी से चर्चा के दौरान बताया कि अब किसानों को नए किस्मों की जानकारी देने जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। सोसाइटी के माध्यम से गांव-गांव में बीज के वैरायटी और उसके उपज की जानकारी किसानों को देंगे। इसके लिए निगम ने अगले सीजन से ऐसा करने का प्रस्ताव बनाया, जिससे किसानों को बहुत फायदा होगा और वह जागरूक होंगे और लाभ भी मिलेगा।
ये कहा जाता है कि 10 साल से पुरानी वेराइटी है, उसको थोड़ा उत्पादन को कम करके अच्छी नई वेराइटी जो मिल रही है उनको उत्पादित कराना चाहिए। तो उसके लिए चूँकि छत्तीसगढ़ के किसान ऐसा है कि उनसे संपर्क में नहीं आए थे, तो उस मांग को न रखते हुए ये किया, जबकि हमने और अदर वेराइटी में जैसे कर्मा मासुरी है और इंदिरा सुगंधित है, एम टी यू दस दस है, I R चौंसठ है, दंतेश्वरी है, समलेश्वरी है, बी पी टी बावन सौ चार है, ऐसे बहुत अच्छे अच्छे वेराइटी हैं। ऐसे वैरायटियों के बीज हमारे पास बहुतायत में रहते हुए भी किसान इसको न ले जा करके वो मृग मृग जिस प्रकार कस्तूरी के पीछे दौड़ता है वैसे दौड़ता रहा महामाया और स्वर्णा के नाम में। उनको हम लोगों को एजुकेट करें, हर सोसाइटी माध्यम में गाँवों में हम फ्लेक्स वगैरह लगाएं कि कौन कौन सी वैरायटी हैं, कितने दिन की हैं, कितनी यील्ड है और कितना अच्छा उपज है। ये सब चीज़ों को लगा के हम अब एजुकेट करेंगे अगले सीजन से, ऐसा हम लोगों ने प्रस्ताव बनाया है।
छत्तीसगढ़ के कई जिले में किसानों को एक ओर जहां मौसम की बेरुखी का सामना करना पड़ रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ सोसाइटियों से खाद बीज नहीं मिलने से उन्हें काफी परेशानी भी झेलनी पड़ रही है। सोसाइटी के लगातार बंद रहने के कारण किसानों को न तो खाद बीज मिल पा रहा है और न ही ऋण उपलब्ध हो पा रहा है। बीज विकास निगम के अध्यक्ष ने बताया कि पिछले वर्ष बहुत से किसानों ने जो बीज ले गए थे उन लोगों ने प्रमाणित बीज उपज करके हमारे पास नहीं ला पाए। सूखे के कारण बीजों के लिए कमी हो रही है, लेकिन सरकार द्वारा किसानों के हितों को ध्यान रखा जा रहा है।
बहुत से किसान हमसे बीज जो बोने के लिए ले गए थे पिछले इसमें, उन लोगों ने ही हमको प्रमाणित बीज के रूप में उपज, उपज करके हमको वापस नहीं ला पाए। उसका उन लोगों ने कारण बताया कि पानी नहीं गिरा, हमारे यहाँ फसल नहीं हो पाई, हमारे यहाँ आने वाली कमती हुई, ऐसे बहुत सारे कारण बताए। एक कारण ये भी हो सकता है कि पिछले समय पानी की कमी के कारण उनके बोए गए धान भी उतना फल फसल नहीं दे पाए जितना उनको मिलता, और वो रख नहीं पाए। नहीं तो बहुत सारे बीज तो किसान स्वयं भी रखता है और प्रमाणित बीज के रूप में हम भंडारित भी करते हैं। ये सब मिला करके इसकी पूर्ति हो जाती थी। इसके पहले कभी भी ऐसे कमी महसूस नहीं की गई थी।
बहरहाल किसानों को किसी प्रकार की दिक्कत न हो, इसके लिए बीज विकास निगम हमेशा तत्पर रहता है। ऐसे में अब देखना होगा कि सूखे की मार से निपटने प्रमाणित बीज किसानों को अब आसानी से मिल पाता है या नहीं। देश टीवी के लिए कैमरामैन ऋषि नेताम के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।